दोस्तो भगवान सिव के कई भक्तों के बारे में आपने जरूर सुनाओगा कभी लोग रावन को उनका सबसे बड़ा भक्त बताते हैं तो कभी नंदी महराज को उनके परम भक्तों की स्रेणी में गिना जाता है ऐसे ना जाने कितने भक्त है जो कि सिव की महिमा का बखान पूरे दीसु भी दीसु में किया करते है लेकिन कई लोगों का आज भी ये प्रशन रहता है कि आखिर महादेव के परम भक्तों में सबसे ज़्यादा प्रशिद्ध को ने आप लोग को बता दे महादेव की भक्ती की स्राणी में दसनन रावन, नंदी महराज और भगवान मिश्णु का नाम सबसे पहले अस्थानों पर आता महादेव स्रिष्टी की विनासक की रूप में जाने जाते लेकिन अपने भक्तों से बहुत जल्द प्रशन भी हो जाते तो आईए जानते हैं दोस्तों आज की इस वडियो में आखिर भगवान सिव का सबसे बड़ा भक्त कोन है दोस्तों पुराणों की बात करें तो भगवान सिव के परम भक्तों में से रावन को सबसे बड़े भक्त का दर्जा दिया गया है क्योंकि रावन ही एक ऐसा राजा था जो भगवान सिव को अपना गला काट कर अविसेख करता था ये ऐसा तपश्वी था जो हिमाले की चोटी पर लगतार पाँच वर्षों तक भगवान सिव की तपश्या में लिन था इसलिए वेदों में भी ऐसा बताया गया है कि भगवान सिव ने स्वेम ही रावन को अपने सबसे बड़े भक्तों में से एक बताया है इसके बाद आते हैं नंदी महराज सिव जी से जुड़ी एक कथा के अनुसार समुद्र मन्थन के समय अमरित के स्थान साथ विश भी निकला था जिस विश से संपुर्ण स्रिष्टी की रच्छा के लिए भगवान सिव ने उसे अपने कंठ में धारण किया था लेकिन विस्पान करते समय कुछ भूंदे धर्ती पर जागे लिए जिसे नंदी बहराज ने स्वेम ही करण किया था नंदी के इसी प्रेम और समर्पन को देखकर भगवान जी बहुत प्रश्ण हुए थे और नंदी को अपने सबसे बड़े भक्त की उपादी दिये थे दरसल विष्णू और स्यू को पुराणों के अनुसार एक दूसरे का परमभक्त बताया जाता है ऐसा बताया जाता है कि भगवान विष्णू जितने स्यू के भक्त थे उतने ही बड़े भक्त भगवान स्यू भी विष्णू के थे दोनों हमेशा एक दुसरी की भक्ती में लेन रहते हैं और एक दुसरी की ही पूजार्चना करते हैं इन दोनों का भी फ्रेम भक्ती रमाण काल में दिखाया गया है जब भगवान विश्नो राम के आवतार में रावन का अंत करने के लिए प्रीतवी लोक में आये थे तो भगवान सिव के भक्ती ने हनुमान का रूप धारण कर राम आवतार का पूरा सयोग किया था तो दोस्तों अब इन तीनों में आप ही बताईए कि सबसे बड़ा सिव भक्त कोन है कोमेंट करके जरूर बताईएगा हर हर महादेव